आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, Doubtnut में आपका स्वागत है। आज का हमारा क्वेश्चन है, find the interval of interval of values of a for which one root of the equation x square plus a square x plus one plus a minus two equals to zero is negative and other root is positive. तो इस क्वेश्चन में हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है, x square plus a square x plus one plus a minus two is equal to zero. ठीक है, हमें ये गिवन है कि जो इसकी जो रूट्स हैं, दो रूट्स हैं, उसमें से एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। ठीक है, तो इसको पहले तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन की फॉर्म में ऐसे लिख लेते हैं, ठीक से स्टैंडर्ड फॉर्म से में लिख लेते हैं। तो ये हो जाएगा x square plus a square x और plus a square plus a minus two. ठीक है, ये हमारे पास आ गई इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म में। अब अगर इसकी रूट्स की बात करें तो रूट्स हमें यहाँ पे मान लो अल्फा और बीटा गिवन है। ठीक है, अल्फा एंड बीटा दो इसके रूट्स हैं। तो इसमें हमें गिवन है कि इनमें से एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। ठीक है, ये हमें नहीं गिवन, ये हमें गिवन नहीं है कि कौन सा पॉजिटिव है कौन सा नेगेटिव है। चलो मान लेते हैं अल्फा हमारे पास पॉजिटिव है, बीटा हमारे पास यहाँ पे नेगेटिव है। ठीक है, अब देखो, अब जब भी हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन की रूट्स हमें पता होती हैं तो उससे हम दो चीजें हम कैलकुलेट करते थे क्वाड्रेटिक इक्वेशन से, या तो सम ऑफ रूट्स यानी कि अल्फा प्लस बीटा, या फिर दूसरी चीज हम कैलकुलेट करते हैं प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। तो अल, अल्फा प्लस बीटा जो सम ऑफ रूट्स है वो था कि वो स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या होता था, माइनस बी अपॉन ए। तो यहाँ पे बी की जगह ए स्क्वायर है तो ये हो जाएगा minus a square upon a की जगह यहाँ पे वन है। ठीक है, तो माइनस ए स्क्वायर ही है ये। अल्फा बीटा जो है ये है प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ये क्या होता है स्टैंडर्ड फॉर्म में सी अपॉन ए। तो यहाँ पे सी की जगह क्या है, a square plus a minus two. ठीक है, ए तो वन है ही, तो ये a square plus a minus two है। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज देखने वाली ये है कि अल्फा प्लस बीटा अगर हम सम की बात करें तो सम हमारा जो है पॉजिटिव भी हो सकता है नेगेटिव भी हो सकता है, कोई भी पॉसिबिलिटी है। ठीक है, अब यहाँ पे माइनस ए स्क्वायर हमें यहाँ पे गिवन है। ठीक है, माइनस ए स्क्वायर गिवन है, और जब ए स्क्वायर की बात करें तो ए स्क्वायर तो हमेशा पॉजिटिव ही मिलेगा, और माइनस यहाँ पे एक्सक्लूसिवली लगा हुआ है, तो ये रूट जो है, ये, ये जो वैल्यू है ये हमेशा जो इनका सम है ये हमेशा नेगेटिव ही रहेगा। ठीक है, और प्रोडक्ट जो है, प्रोडक्ट जो है अल्फा बीटा, देखो एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, अगर नेगेटिव और पॉजिटिव का हम अगर मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो वो हमेशा नेगेटिव ही आता है। ठीक है, सम में ऐसा हो सकता है कि वो पॉजिटिव भी आए या फिर नेगेटिव भी आए। अगर अल्फा बड़ा है बीटा से तो सम पॉजिटिव आएगा, अल्फा छोटा है बीटा से तो सम नेगेटिव आएगा। ठीक है, लेकिन प्रोडक्ट जो है किसी भी पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर का, चाहे छोटा हो या बड़ा हो, जो प्रोडक्ट होता है वो हमेशा ही नेगेटिव होता है।
प्रोडक्ट के लिए या तो दोनों नंबर्स पॉजिटिव होने चाहिए तो पॉजिटिव आए, या फिर दोनों नंबर नेगेटिव होने चाहिए तो उसके लिए जो प्रोडक्ट है वो पॉजिटिव आए। तो नेगेटिव कंडीशन के लिए एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होना चाहिए, नंबर की मैग्नीट्यूड कुछ भी हो, ठीक है। तो I hope आपको इतनी बात समझ में आई होगी। तो अल्फा बीटा जो है ये हमें पता चल चुका है कि ये हमारा नेगेटिव है, it means it is less than zero. तो यहाँ से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि alpha square plus alpha minus two, sorry a square plus a minus two, ये अल्फा नहीं सॉरी, ठीक है, this is less than zero, जो कि इन दोनों का रूट्स का प्रोडक्ट है। तो यहाँ पे अब इसको हम फैक्टराइज करते हैं, तो इसको लिख देते हैं a square plus two a minus a minus two less than zero. यहाँ से ए कॉमन लेंगे तो a into a plus two, यहाँ से माइनस वन कॉमन लेंगे तो ये आ जाएगा a plus two less than zero, ठीक है। तो यहाँ से ये आ जाएगा ए प्लस टू और a minus one less than zero. तो यहाँ से अब इसकी जो इंटरवल है ये हम नंबर लाइन से फाइंड करेंगे। तो मैं यहाँ पे नंबर लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, starting from minus infinity to infinity. Centre point इसका होगा जीरो, और यहाँ से दो पॉसिबल वैल्यूज यहाँ पे आएँगी, यहाँ से यहाँ से माइनस टू आएगी ए की वैल्यू और यहाँ से वैल्यू आएगी ए की वैल्यू प्लस वन, ठीक है। तो इसके कोरस्पॉन्डिंग हमको चेक करना है। यहाँ पे मैं तीन रीजन बना देता हूँ, ठीक है। तो ये, ये region one, region two, region three, इसको मैं नेमिंग भी दे देता हूँ, ठीक है, वन टू एंड थ्री, ठीक है। तो रीजन वन में चेक करते हैं, रीजन वन क्या है इसके लिए फिजिबल है, मतलब कि हमें क्या करना है चेक, हमें चेक करना है इस रीजन में कोई भी, यहाँ पे हम ए की कोई भी वैल्यू ले लेंगे, ठीक है, माइनस टू, माइनस इनफाइनाइट से माइनस टू के बीच में, लेट से मैं यहाँ पे माइनस थ्री ले लेता हूँ, a equals to minus three, ठीक है। तो इस रीजन में हम चेक कर रहे हैं कि ये, ये जो स्टेटमेंट है ये ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है, ये कंडीशन जो है ये सही आएगी या नहीं आएगी। देखते हैं, तो ए की वैल्यू माइनस थ्री पुट करके देखते हैं, ठीक है। तो minus three plus two into minus three minus one, तो माइनस थ्री प्लस टू ये हो जाएगा minus one, minus three minus one ये हो जाएगा माइनस फोर, तो minus one, minus one into minus four ये हमारे पास प्लस मिलेगा। ये मैं आपको ऑलरेडी इसमें पहले समझा चुका हूँ कि दो नेगेटिव नंबर्स का अगर हम प्रोडक्ट करते हैं तो वो पॉजिटिव आता है। तो फोर जो है क्या ये लेस देन जीरो है? फोर तो पॉजिटिव है तो जीरो से तो बड़ा है, ये चीज हमारे यहाँ पे फॉल्स हो गई, तो ये रीजन हमारा नहीं आएगा, इसको हम डिस्कार्ड कर देंगे। अब चेक करते हैं माइनस टू से लेकर वन के बीच में, माइनस टू से लेकर वन के बीच में, तो इनके बीच की कोई भी वैल्यू ले लेते हैं। लेट से मैं एक्स यहाँ पे ए की वैल्यू जीरो ले लेता हूँ, ठीक है, a is equal to zero, तो ये क्या आएगा zero plus two into zero minus one, तो ये कितना आ जाएगा टू इंटू माइनस वन, तो ये आ जाएगा minus two, minus two is less than zero, correct है, ट्रू है, बिल्कुल सही है। तो ये वाला रीजन हमारा इसमें लाई कर रहा है, ये वाला रीजन हमारा फीजिबल रीजन है, ठीक है। अब तीसरा रीजन चेक करते हैं। वैसे तीसरा रीजन अगर हमारे पास पहला रीजन अगर फॉल्स आ रहा है तो तीसरा रीजन भी फॉल्स आता है, बट एक बार मैं आपको फिर से आपको मैं चेक करके दिखा देता हूँ ताकि जो भी हम कर रहे हैं ताकि आपको लगे कि सही कर रहे हैं, ठीक है।
तो एक काम करते हैं, वन से लेकर इनफाइनाइट के बीच में कोई भी ए की वैल्यू लेते हैं। लेट्स से मैं ए की वैल्यू यहाँ पे टू ले लेता हूँ, तो यहाँ पे ए की वैल्यू टू पुट कर देंगे प्लस टू, तो ये आ जाएगा two plus two into two minus one, तो ये कितना आ जाएगा फोर इंटू वन, फोर वन जा फोर आएगा। क्या ये लेस देन जीरो है? नहीं है, लेस देन जीरो नहीं है। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको कहा था ये भी हमारा रीजन फॉल्स है, ये आपको मैंने चेक करके भी दिखा दिया है। तो सिर्फ हमारा यहाँ पे जो, जो फिजिबल रीजन है वो माइनस टू से लेकर वन तक है। तो जो इसका इंटरवल जो कहलाया जाएगा, तो ए का इंटरवल हमें फाइंड करना था, तो इनमें से लिखेंगे a belongs to open interval minus two to one. ठीक है, ये हमारे पास इसका इंटरवल आ जाएगा। तो यही हमारा इसका क्या है, फाइनल आंसर है। ऑप्शंस में चेक करेंगे तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, हमारा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, minus two to one. Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE MAINS और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।